दोस्तो आज मैं आप से बात करूँगा बिहार प्लीज 2018 भरती का एक्जाम डेट यानि या एक्जाम कब होगा तो आए सबसे पहले एक साइट खोलते हैं जो सिपाई भरती परतिश्ठित वेफ साइट के बारे में जानते हैं उसको खोलते हैं तो दोस्तो आप टाइप किजिए csbc.bih.nic.in टाइप करने के बाद इंटर दबाईए इंटर दबाने के बाद यह परतिश्ठित वेफ साइट खोल गिया जहां पे 12-6, 12 माई के बाद कोई अपडेट नहीं आया है यानि कि जब से ओनलाइन खत्म हुई है 31 जून के बाद जुलाई खत्म हुई अगस्त आ गई है जिसके बारे में कुछ भी ऐसा अपडेट नहीं दिया गया है कितने लोग रिजेक्ट हुआ है कितने लोग इसके लिए सही फॉर्म भरे है या कितना तरीको एक्जाम होगा कितने लोगों ने क्या किया है ऐसा कुछ भी नहीं दिया है लग रहा है कि जैसे की मानो सो गया हो और जागने के नाम नहीं ले रहा है यह बिलकुल ही बिलकुल ही नाइंसाफी है इस्टूड़ों के साथ जो भी बीहार प्लिस का फॉर्म भरे हैं आप में से बहुत ऐसे हैं जो वेट कर रहे हैं क्या होगा नहीं होगा और पिछले साल जो भरती वी थी उसमें भी कितने लोग को अभी तक सेलेक्शन नहीं हुआ बहुत लोगों ने कमेंटिंग में बताया कि आखिर यह सेलक्षन कव तक होगा और मेरे ख्याल से सेलक्षन दे रहा है या नहीं दे रहा कि बैठा के रखा है रिजर्ड तो निकाल दिया रिजर्ड निकालने के बाद ना कोई call आया है ना कुछ later आया है बहुत student के साथ ऐसा हुआ है मुझे मालूम चला है और मैं एक बात बताता हूं दोस्तो आप इनको जो है message भी कीजिए जैसे मैंने इसको जो contact एक है contact us लिखा हुआ है इसमें मैंने जो है mail भी किया था यह csbcbih nic इसमें mail किया था कि आखिर कुछ तो update बताए क्या है नहीं है driver का भी खरती कर exam का result कब आएगा क्या होगा नहीं होगा उसके बारें भी कुछ भी responsibility या कुछ ऐसा return या कुछ feedback कुछ दिया ही नहीं है मानों जैसे कि उसको कोई tension नहीं है जैसे हम सभी से आप में से बहुत ऐसे जो form भर है उनसे उनका कोई लेना देना नहीं जैसे हो तो इस वीडियो को जरूर शेयर किजिए लोगों तो पहुचाए ताकि लोग भी जान सके क्या है सचाई क्या हो रहा नहीं हो रहा और उनका आँक खुले और इस site में कुछ update करें क्योंकि आपका जो भी update आने वाले है सब यहीं पर आएगी जो बिहार प्लीस का form भरे हैं